बिल्कुल।
को वो मेंटेन कर रही है।
इंडिविजुअल पार्टीज देख लेते हैं। एक सौ छियासी रुझान आ चुके हैं हमारे पास। बीजेपी 55 सीटों पर इस वक्त आगे चल रही है, लेकिन बीजेपी का लक्ष्य 100, उसको अब 105 दिखाई दे रहा होगा 2019 का, उसके पास पहुंचना चाहेगी बीजेपी। फिलहाल 55 सीटों पर आगे है। शिंदे सेना 28 सीटों पर इस वक्त आगे चलती हुई दिखाई दे रही है। अनडिवाइडेड शिवसेना को 56 सीटें मिली थी, 28 सीटों पर इस वक्त एकनाथ शिंदे आगे चल रहे हैं। एनसीपी अजीत गुट 18 सीटों पर आगे चल रहे हैं इस वक्त। कांग्रेस 40 सीटों पर आगे, कांग्रेस पार्टी को 44 सीटें मिली थी। कांग्रेस अपना स्कोर बेहतर करेगी, इसमें कोई शक नहीं दिखाई दे रहा। शिवसेना उद्धव साहब बाला ठाकरे 20 सीटों पर इस वक्त आगे चल रहे हैं। तो अगर आप ये तुलना करेंगे तो शिंदे सेना 28, उद्धव सेना 20, शिंदे सेना आगे दिखाई दे रही है। ऐसे अगर आप एनसीपी शरद पवार और एनसीपी अजीत गुट की तुलना करना चाहेंगे तो इसमें फिलहाल अजीत पवार एक सीट से ही सही, लेकिन चाचा अजीत शरद पवार से आगे दिखाई दे रहे हैं। यह क्या बताता है देवेंद्र? अजीत पवार उतना बुरा नहीं कर रहे जितना लोग कह रहे थे।
और निश्चित और बिल्कुल सौरभ, और शायद ये फिर कन्वर्ट हो जाए। अभी तक के रुझान के हिसाब से भले ही आगे नजर आ रहे हों, लेकिन अजीत पवार अगर आगे रहे तो ये एक बहुत बड़ा सरप्राइज होगा, किसी और के लिए नहीं, खुद अजीत पवार के लिए भी। मतलब बाकी लोग तो सरप्राइज होंगे ही होंगे, अजीत पवार भी और ज़्यादा सरप्राइज होंगे कि ये क्या हो गया।
लेकिन
तो हाँ, कुछ कह रहे थे।
बीजेपी का, बीजेपी के लोगों का ये मानना था कल, जैसे कि देवेंद्र जी बता रहे थे कि वो कल तक उनके पास रात तक असेसमेंट आ गया था, तो बीजेपी ने काफ़ी मदद की है अजित पवार के। हालांकि वो बटेंगे तो कटेंगे पर अलग लाइन लेकर चले थे, उनकी विचारधारा अलग है, लेकिन बीजेपी का लक्ष्य ये था कि सरकार बनानी, बहुमत बनाना है तो अजित पवार को भी खींचना पड़ेगा, तो वो खींच खींचते हुए दिखाई दे रहा है, इसलिए अजित पवार इस बार अच्छा करेंगे ऐसा बीजेपी का अंदाजा है।
देखिए, सेंट्रल थीम जो थी बीजेपी की, उसी सेंट्रल थीम पर अलग थे अजीत पवार। उसके बावजूद अजीत पवार अगर अच्छा कर रहे हैं तो आप ये कह सकते हैं कि वोट ट्रांसफर हुआ है और उसका जो नतीजा है वो रुझानों में नजर आ रहा है। 105 सीटों पर आगे चल रही है इस वक्त महायुति, जबकि महाविकास अघाड़ी की अगर आप बात करेंगे तो महाविकास अघाड़ी भी अब तेजी से कवर अप कर रही है। अब।